गुड इबनिंग फ्रेंज कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ कि बिलकुल अच्छे होंगे बिलकुल विंदास होंगे एंड भारत और बांगलादेश के बीच में तो T20 मैचे अज समय चल रहे हैं लेकिन में कॉंपोडिशन जो है वो 16 तारिक से शुरू होगा यानि कि भारत बनाव न्यूज़लेंड के बीच में और टेस्ट मैच है न्यूज़लेंड के खिलाब तीन मुकाबले खेले जाएंगे इस मुकाबले की शुरुवाद 16 तारिक को होगी दूसरा टेस्ट मैच जो है वो 24 आरिक से खेला जाएगा और तीसरा और आकरी टेस्ट मैच जो है वो खेला जाएगा एक नवमबर से लेकर के पांकर के बीच में और उतके बाद भारतिया टीम ठेस्ट मैचे के हिसाब लेकिन इस समय हम टेस्ट माचेस पर ध्यान दे रहे हैं टेस्ट माचेस के बारे में चर्चा कर रहे हैं और भारतिय टीम का सेलेक्शन हो चुका है मान करके चले 15 खिलारी जो है वो आलमोस्ट तैक कर दिये गए हैं जो कि न्यूजलेंड के खिलाप में आपको खेलते वे टीम का ऐलान भी बहुत जल्दी कर दिया जाएगा लेकिन सेलेक्शन आप मान करके चले की हो चुका है और ये 15 नाम भी तैक कर दिये गए हैं तो इन 15 नामों के बारे में चर्चा करेंगे और साथे साथ एक नाम जसको लेकर के लगातार चर्चा हो रही है स्टार गीनबास हो सकता ही कि बाहर हो जाया उनकी जिगर पर किसी युबा को मौका मिले लेकिन इन डीटेल में चर्चा करते हैं तेकिन आप सभी दोस्तों से रिक्वेस है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजेगा अगर आपने नहीं किया है तो वीडियो को भी लाइक कर लीजेगा और इसे कंट्रोल में कर लिया है यानि कि तीसरी दफ़ा हम WTC के फाइनल में पहुंच जाएंगे ऐसा लग रहा है क्योंकि आपके पास में कुलमिलाकर के आठ टेस्ट मैच बागी है टीन न्यूजिलेंड के खिलाप में और पांच आस्ट्रेलिया के खिलाप में इनमें से चा इदराबाद में या फिर बैंगलूरू में एक टेस्ट मैच है और तीनों टेस्ट मैच भारतिय टीम के लिए जीत दर्श करना काफी महत्पूर्ण है इसमें टीम इंडिया बिल्कुल भी कहीं कोता ही नहीं बरतेगी तो भारतिय टीम जो 15 नाम को लेकर के जो कहा जा रहा ह कि एकदम confirmed हैं वो एक एक करके हम चर्चा करते हैं कि कौन-कौन से खिलारी आपको खेलते हुए देखेंगे और क्या ये वही लगबग टीम होगी जो की बांगला देश के खिलाप में टेस्ट मैच खेली या फिर कुछ बदलाओ आपको देखने को मिलेगा तो देखिए सब से पहले तो भारती टीम के कपतान रोहिट शर्मा के बारे में चर्चा करते हैं तो रोहिट शर्मा अब बेसी बात है इनके बिना इस समय गाड़ी चलेगी नहीं आपके कैप्टन है और भारती टीम के सलामी बलेबास है तो रोहिट शर्मा बिलकुल कन्फरम्द है और ये स वाल दूसरे नाम जो कि सलामी वलेबास की भोमिका में आपको नजर आएंगे बहुत सारे लोग ये भी कह रहे थे कि सर अभी मन्यू इश्वरन का क्या नाम आएगा अभी मन्यू इश्वरन का नाम इस समय जो आपकी 16 सदत से टीम चुनी जाएगी उसमें नहीं लगता है कि आएगा लेकिन उनका नाम हो सकता है कि आस्ट्रेलिया ही दौरे पर आपको बैक अप आपनर के तौर पर आ सकता है लेकिन इस सीरीज में न्यूजलेंड के खिलाप में रोहिट शर्मा आपको ओपन करेंगे ये शवी जैसवाल के साथ में ये तो कंफर्म्ड है तीन नमबर बता दूगा विकेट कीपर बता दूगा स्पिनर और आपको तेज गीन बास तो इस समय कुल मिलाकर के तीन बल्ले बाजू का हमने नाम लिया है रोहिट शर्मा ये शवी जैसवाल इसके लाबा आपके शुबमन गिल इसके लाब आपके चार नमबर पर विराट कोली होंग तगडी बैटिंग की है और केल राहूल का होना भारतीय टीम के लिए बहुत जरूरी है बिकेज केल राहूल को आप लेकर कि आस्ट्रेलिया जाएंगे अब तक जो आठ शटक लगाएं उसमें से साथ शटक केल राहूल के देश के बाहर हैं तो इनका रोल बहुत महत्पू हैं अपने दिन पर और ये हमने सैंचूरियन में दो दफा देखा है साथ आफरिका के दोरे पर दो बार हम गए दोजार बाइस में दोजार चोबिस में और दोनों दफा इनका शटक आया है इसके लावा आपके छटे बलेबास के तोर पर सरफरास खान होंगे अब इनको प जसपीद बुमरा बिलकुल कंफर्म नाम है भारतिय टीम के सबसे बड़े मैच विनर जसपीद बुमरा के बिना गाड़ी अपनी चलीगी नहीं मोहमद सिराज का होना बिलकुल तय है ये भी आपको खेलते वे दिखेंगे आकाश दीप बहुत इंप्रेस इन्होंने किया ब आश दीप है आपके पास में तीन फ्रंट लाइन तगड़े गीनबाज हैं जो कि वेकेट टेकर हैं तो ये तीन हो गए इसके लावा आपके पास में येश देयाल है अब यहाँ पर थोड़ी सी पेंच जो है उफस्ती भी नसर आ रही है आप बाए हाथ के तेज गीनबाज के साथ में जाना चाहेंगे तो येश देयाल ने कुछ भी ऐसा गलत नहीं किया कि आप उनको टीम से ड्रॉप कर दे लेकिन चुकी येश देयाल को आपने किसी मैच में खिलाया नहीं जो टीम चुनी गई थी बांगलादेश के खिलाप में और इसी बीच येश देयाल जब कि बांगलादेश के खिलाप में आपने दो मैचेस में टीम में रखाता लेकिन अब बैसी बात है वो नहीं खेले डेब्यू नहीं कर पाए या आप मुकेश को लेकर के जाएं ये दोनों में से किसी एक का सेलेक्शन होगा इसलिए मैंने का कि 15 नाम पके हैं एक नाम जिसको पंथ आपके लिए खेलते बेना सराएंगे से में वर्ल्ल क्रिकेट के टेस्स मैचेस के सबसे बहतरीन विकेट कीपर हैं और साथ में आपके धुरूब जुरेल बैक अप के तौर पर होंगे और ये भी तगड़े विकेट कीपर है धुरूब जुरेल अभी इन्होंने 93 मा इरानी ट्रोफी में कमाल की बैटिंग की धुरूब जुरेल ने तो यश दयाल और मुकेश कुमार में जो इस समय जिनको चुना जाएगा उनको चुना जाएगा लेकिन यहां पर कंफिमेशन है कि रिशप पंत और धुरूब जुरेल आपके दो विकेट कीपर होंगे इसक बेहतर आपके पास में कोई आल राउंडर है नहीं और एक स्पिनर के तौर पर हलांकि यह तीनों ही स्पिनर हैं और पांच-पांसो विकेट ले चुके रभी चंदन अश्विन तीन सो विकेट जाड़े जाएगा के नाम है लेकिन अगर स्पिनर की मैं बात करूँ कोटे से स्पिनर कोटे से जो खेलते हुए नजर आएंगे वो कुलदीप ही आदब हैं इनका भी भारतिय टीम में न्यूजलेंड के खिलाप में चेयन जो है वो कनफर्म्ड होगा तो मैं एक बाद टीम बता देता हूँ रोहिट शर्मा, यशास्वी जैसवाल, शुबमंगिल, विर विंदर जाड़िजा एंड कुलदीप याद अब ये तमाम नाम कनफर्म्ड हैं लेकिन एक नाम को लेकर के जो कन्फूजन है जैसे मैंने आपको कहा या तो यश दयाल के साथ में कंटिन्यू किया जाएगा या फिर मुकेश कुमार की एंट्री हो सकती है तो आप लोग भी अपनी बेस्ट टीम बताईएगा स्कॉड बताईगा न्यूजलेंड के खिलाप में बहुत जल्दी इसका एलान भी कर दिया जाएगा बाकि ये टीम आपको कैसे लगी आप अमें कॉमेंट करके जरूर बताएगा चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा दोस्तों झाल